बगल के काले पन से मिलेगी छुट्टी बस इसका प्रयोग करना शुरू कर दो अगर आपके बगल में बहुत जादा काला पन है जिससे आप बहुत लंबे समय से परेशान है खास कर इन गरीमियों के समय में अगर वो काला पन और भी जादा बढ़ गया है आपको समझ में नहीं आ रहा किस तरीके से आप उसे ठीक करें उस काले पन से छुटका रहा पाएं तो आज की इस वीडियो को देखिए एक ऐसा उपाय आपके सामने पेश करूँगा जिसका इस्तमाल करके आप अपने बगल के काले पन से हमेशा हमेशा अगले छुटका रहा पा सकते हैं बहुत ही सामाने सी चीजे होंगी जिनका इस्तमाल कोई भी कर सकता है और अपने बगल के काले पन से पूरी तरीके छुटका रहा पा सकता है और वो जो skin होगी वो पहले जैसी हो जाएगी आपकी overall body का जो color है वैसा हो जाएगा आपकी skin बहुत जादा गूरी हो जाएगी वीडियो के end में मैं आपको एक ऐसे tip दूँगा जिसके मदद से आप अपने बगल के कालेपन से और भी जल्दे छुटकारा पा सकते हैं आएए चली इस उपाय को इस remedy को तयार करना शुरू करते हैं इस remedy को बनाने के लिए आपको चाहियो का cool gate charcoal इसमें मुझूद चारकूल आपकी जो गंदगी होगी उसे खीचने का काम करेगा जो कि बहुत जादा ज़रूरी है कुछ इतनी मातरा में एक मटर के दाने के बराबर आपको इतनी से मातरा में बच जो ही से add करने ना यह देखिए इसके बाद यहाँ पर आपको लेनी है दूसरी चीज जो कि रहेगा नमक नमक हमारी उसे गंदगी को समाप्त करने मदद करेगा इसके मातरा आपको बच चुटकी भर लेनी है और इस तरीके से इस पर add करनी है अब अगली चीज़ जो आपको चाहिए होगी वो रहेगा नारियल के तेल यहाँ पर बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है आपको इसे इस्तमाल करना ही करना है आपको इसके मात्रा यहाँ पर एक चमच रखनी है इस तरीके से आपको जो ही से डाल देना है अब आखरी में आपको इस तरीके से, अच्छी तरीके से मिला लेना है ये देखिए हमारी रेमेडी जो है, पूरी तरीके से बनके तईयार हो चुकी है जिसका प्रयोग कर आप अपने बगल के कालेपन से छुटकार आपा सकते हैं बतादू इस remedy को आपको बहुत जादा मातराम बनाने की जरूत नहीं है, आप इसे थोड़ी से मातराम बनाईए और जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ, आप उस तरीके से प्रयोग कीजिए, आपको result बहुत अच्छा मिलेगा, तो आपको करना कहें, जैसे आपने इस remedy को लगा करके 20 मिट के लिए छोड़ देना है, उसके बाद आपको ठंडे पानी से अपने बगल को साफ कर लेना है, तो चली bonus tip के बारे हम बात करते हैं, जिसके इस्तमाल से आपको result और भी जादा अच्छे मिल सकते हैं, आपको करना कहें कि आपको नीबू लेना है, और नीब के लिए छोड़ देना है, उसके बाद आप इस remedy को उपर से लगाईए, और उसके बाद उपर से जो है आप 20 मिट और छोड़ दीजे, अब अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपको result जो है और भी जादा अच्छे मिलेगा, बात रहे हैं इस remedy का use आपको किस तरीके स करन झाल